Yes students, again a very good morning to all of you. तो बेटा EVS में हम कर रहे हैं topic our festivals. Our festivals के बारे में मैंने आपको अच्छे से इंट्रोडक्शन में समझाया था कि त्यौहार क्या होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, हम अपने देश में, अपनी कंट्री में कौन-कौन से फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं। और वैसे भी अभी फेस्टिवल सीजन्स चल रहे हैं तो आप सभी को इनके बारे में अच्छे से पता है। सो, हमने festivals के नेम लर्न कर लिए थे और कम कल हमने कुछ फिलअप्स की थी, की थी जैसे कि लाइट्स का फेस्टिवल कौन सा होता है, कलर्स का फेस्टिवल कौन सा होता है, सिख रिलीजन में फेमस फेस्टिवल कौन सा है। तो आप सभी ने लर्निंग वर्क करके मुझे वो सेंड भी किया था, कई बच्चों ने वीडियो सेंड की थी। So very good to them. आगे भी ऐसे ही बेटा लर्न करते रहो अपना काम साथ साथ में, ठीक है। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम our festivals में ये हमारे पास कुछ मैचिंग है, इसमें मैंने सिर्फ एक ही मैच करके आपको बताया है, बाकी की जो मैचिंग्स हैं वो आप खुद से करेंगे। जैसे कि फर्स्ट है कैंडल दिया, तो कैंडल यानी कि मोमबत्ती और दिया हम कौन से त्यौहार में जलाते हैं, तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं, क्रिसमस में, लोहड़ी में, ईद में, दिवाली में, दशहरा में या होली में। तो मैंने आपको एक करके दिखाया है कि कैंडल और दिया जो है वो हम दिवाली में मनाते हैं, दिवाली में लगाते हैं। जो दिवाली का त्यौहार होता है उसमें हम क्या करते हैं, उसमें हम मोमबत्तियाँ और दिए जलाते हैं, ठीक है। तो कैंडल और दिया को मैंने दिवाली के साथ मैच कर दिया। इसी तरह रामलीला, रामलीला कौन से त्यौहार में होती है, हमने उसके साथ मैच करना है। ईद में रामलीला होती है या लोहड़ी में होती है या क्रिसमस में होती है, जहाँ पे भी होती है मुझे नहीं पता, वो आपने खुद से देखना है। ओके, नेक्स्ट है कलर एंड वाटर, रंग और पानी। रंग और पानी कौन से त्यौहार में यूज़ होते हैं, दशहरा में, दिवाली में, ईद में, होली में, लोहड़ी या क्रिसमस, जहाँ पर भी होते हैं। उसके बाद है सेवैयाँ। सेवैयाँ कौन से फेस्टिवल की फेमस डिश है, फेमस बोलो या फिर बोलो कि बिल्कुल सेंट्रिक डिश है, वो बनानी ही बनानी है उस त्यौहार में, सभी के घर में वो बनती हैं सेवैयाँ, ठीक है। तो कहाँ पे बनती हैं वो, होली में, दशहरा में, ईद में, लोहड़ी में या क्रिसमस में। तो सेवैयाँ is the most important dish of which festival you have to match, ठीक है। उसके बाद है रेवड़ी और गच्चक। रेवड़ी और गच्चक, तो रेवड़ी सबने खाई होगी I think, मुझे भी बहुत पसंद है, गोल गोल छोटी छोटी मीठी वाली है ना, सभी ने खाई होंगी, देखी भी होंगी। आ, उसके साथ है गच्चक। गच्चक भी हमने खाई होगी, हमने काफ़ी तरह की गच्चक खाई है, मूंगफली वाली भी खाई है, तिल वाली भी खाई है, ठीक है, और गुलकंद वाली भी खाई है, बहुत सारी होती हैं। तो रेवड़ी और गच्चक कौन से फेस्टिवल की जो फेमस डिश है जिसमें हम खाते हैं उसको, उसकी पहचान ही रेवड़ी गच्चक मूंगफली से है, ठीक है। तो आपने इनमें से मैच करना है। नेक्स्ट है last one, Santa Claus. Santa Claus कब आते हैं भाई बताओ, होली में आते हैं, दशहरा में आते हैं या कब आते हैं?
जब भी आते हैं you have to match. उसके बाद मैंने आपको एक और क्वेश्चन दिया है, draw a beautiful Christmas tree in your notebook and colour it also. तो आपने क्या करना है बेटा, अपनी नोटबुक में क्रिसमस ट्री ड्रॉ करना है। क्रिसमस ट्री सबने देखा होगा, I think बहुत ही सुंदर ट्री होता है। आप इंटरनेट से उसकी फ़ोटो भी देख सकते हैं, मैंने जो आपको सेंड की है, ठीक है। तो आपने वो क्रिसमस ट्री अपनी नोटबुक में ड्रॉ करना है, सुंदर सुंदर उसे कलर भी करना है। तो ये छोटा सा काम आपका EVS का है। ओके क्लास, सभी बच्चों ने अपनी नोटबुक पूरी फुल फ्लेज कंप्लीट रखनी है। जितना भी काम अब तक हो चुका है वो सबका कंप्लीट होना चाहिए। अपना काम रेगुलरली सेंड करते रहें ग्रुप में और लर्निंग वर्क भी करते रहें। Okay class, God bless you all, thank you.